एक मिर्च को मैं इस तरह से उठाऊँगी और जो मैंने तेल बचा हुआ था उसमें हल्का सा इस तरह से डिप करके हल्का इसे डिप करना है और पूरा तेल अंदर तक पहुँच भी जाएगा और मिर्च कभी भी। नमस्कार मित्रों, Namita ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
खराब नहीं होगी।
फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही अपनी दादी नानी के अनुभव वाली रेसिपी लेकर के आए हैं, मोटी लाल मिर्च का अचार। मोटी लाल मिर्च आप जैसे जानते ही हैं, फरवरी से लेके अप्रैल तक ही मिलती हैं। इसका अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। आप मार्च अप्रैल में इसका अचार बना करके रख लें, साल भर इसको खा करके एंजॉय कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को फ्रेंड्स मैंने कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ में बताया हुआ है, जो मेरा 50 साल का कुकिंग एक्सपीरियंस खुद का और उसके पहले भी अपनी दादी से जो मैंने अनुभव लिया है उसी को आज मैं शेयर करके ये मोटी लाल मिर्च का अचार मैं डालना बताऊंगी। तो आज ये देखते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अनुभव वाला मोटी लाल मिर्च के अचार को कैसे बनाएंगे। बनारसी मोटी लाल मिर्चों का अचार डालने के लिए मैंने ये मिर्च ली हुई है और तौल में देखा जाए तो ये एक किलो मिर्च है। मैंने कुछ मोटी और लाल लाल ही मिर्च और बिल्कुल टाइट जो कड़ी रहती हैं उन्हीं मिर्चों को लिया हुआ है और अच्छे एक दो पानी से धो करके इसको दो से तीन घंटे तक धूप में थोड़ा सा सुखा भी लिया है, ताकि जो इसकी नमी है वो काफ़ी कुछ ख़त्म भी हो गई होगी। आप देख रहे होंगे इसमें पानी की कहीं भी मात्रा दिखाई नहीं दे रही है। इस मोटी लाल मिर्च का अचार का मसाला सबसे पहले हम रेडी मोटी लाल मिर्च का मसाला रेडी करने के लिए मैंने गैस में चढ़ा दिया एक पैन, गैस को ऑन कर दिया है और मैंने लिया हुआ है मोटी मसालेदार सौंफ है, इसको मैंने लिया हुआ है 200 ग्राम, इसको इसी में डाल देंगे।
करते हैं।
150 ग्राम खड़ी धनिया, इसको भी इसी में डाल देंगे। है 200 ग्राम मेथी दाना, इसको भी इसी में डाल देंगे। मैंने लिया हुआ है 100 ग्राम जीरा, को सबको बिल्कुल धीमी आंच में भूनेंगे। फ्रेंड्स, आपको दिख रहा होगा थोड़ा ज़्यादा ही मसाला लग रहा है। मसालों को मैं किचन में हमेशा रखती हूँ और ज़्यादा सा भून करके रख देते हैं। तो कभी भी कोई भरवा सब्ज़ी बनाना हो, कोई चटपट अचार तैयार करना हो, तो ये मसाला अगर आपके भी किचन में रहेगा तो बहुत ही हेल्प मिलती है। इसकी खुशबू भी एक से डेढ़ महीने तक नहीं जाती है। तो इसी तरह से हम इसको धीमी आंच में बराबर चलाते हुए भूनेंगे ताकि सारे मसाले हर तरफ से भुन जाएंगे। इससे इन मसालों का की नमी भी दूर हो जाएगी। तो साल भर कभी भी मसालों की वजह से हमारा अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा।
देखिए, धीमी आंच में मसालों को भूनते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं और अच्छी तरह से मसाले भून गए हैं। पूरे घर में लाजवाब खुशबू इसकी फैल रही है। बस हम गैस की फ्लेम को थोड़ा सा और स्लो करेंगे। एक फैले बर्तन में इन सारे मसालों को ट्रांसफ़र कर देंगे। अब ये पैन अभी गर्म ही है। इसमें मैंने लिया हुआ है मगरेल या कलौंजी इसको कहते हैं। ये बिल्कुल हाफ टी स्पून मैंने लिया हुआ है। इसको इसी में सूखा हल्का रोस्ट करेंगे। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको इसी में रहने देंगे। देखिए ये मसाले अच्छी तरह से ठंडे हुए हैं, बिल्कुल मैं हाथ से छू पा रही हूँ। अब इन, इनको ग्राइंडर मिक्सर में डाल करके दरदरा पीसेंगे। और मैं उसी पैन में डाल दिया है 300 ग्राम के आसपास मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। उसको अच्छी तरह से गर्म होने के लिए तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है और काफ़ी धुआं छोड़ रहा है।
चढ़ा दिया है।
अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और तेल को थोड़ा लाल मिर्च का जो मैंने मसाला रोस्ट किया था उसको इस तरह से मैंने दरदरा सा पीस लिया है, किंतु ये मसाला थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है अभी, इसलिए मैंने तीन चम्मच मसाले को रोक लिया है।
मोटी
आवश्यकता पड़ेगी तो फिर बाद में मैं डाल दूँगी। अब इसमें फ्रेंड्स और भी हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, इसलिए ये आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे, तो इसलिए आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी मोटी लाल मिर्च का अचार बिल्कुल दादी नानी वाला हो, एकदम ट्रेडिशनल सा स्वाद आपको मिलेगा उसमें। तो फ्रेंड्स इसमें अब हमने जो भुने हुई कलौंजी रखी थी उसको इसी में मिला देंगे और साथ में डालेंगे ये काली वाली राई है जो अधिकतर अचार में ही यूज़ होती है। तो राई को मैंने 200 ग्राम है, इसको ऐसे ही थोड़ा सा दरदरा पीस लिया है, इसको इसी में मिक्स करेंगे। साथ में थोड़ी सी मैंने हाफ टी स्पून लिया हुआ है अजवाइन, उसको भी थोड़ा सा डाल देंगे। अजवाइन पाचन के लिए बहुत ही बढ़िया होती है। और साथ में मैंने लिया हुआ है 100 ग्राम के लगभग नमक, इसको हम इसी में मिला देंगे। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट नमक की मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। वन फोर्थ बंधानी हींग है, इसको भी इसी में डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। और साथ में डालेंगे दो टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टी बड़ा चम्मच मैंने अमचूर पाउडर लिया है, तौल में देखा जाए तो ये 50 ग्राम के आसपास है, इसको भी इसी में डाल देंगे। फ्रेंड्स इसकी जगह आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मोटी लाल मिर्च की सबसे बड़ी खासियत यही रहती है कि इसका मसाला बहुत टेस्टी होना चाहिए। मसाले का ही फ्लेवर रहता है, मसाले का ही टेस्ट रहता है। मसाले में कोई कमी हो गई तो फिर मोटी लाल मिर्च का अचार उतना टेस्टी नहीं बनेगा। अब मैंने जो मस्टर्ड ऑयल गरम किया था उसी में से ये मैंने पाउंड बॉल तेल लिया हुआ है, इसको इसी में डाल करके थोड़ा सा इसको भरने लायक गीला कर देंगे।
देखिए सभी मसालों को अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया हुआ है। बिल्कुल बंधे बंधे से मसाले बन करके बिल्कुल रेडी हो गए हैं। बस मसालों को अब हम कर देंगे थोड़ा सा साइड में और मिर्चों को काटेंगे। देखिए मिर्च ली हुई है मैंने। देखिए इसको बीच से हम इस तरह से मैंने काट दिया है और इसके अंदर का जो भी भाग है बीज वाला और भी उसको मैंने कुछ मैंने पहले से ही मिर्च काट के रखी तो इस तरह से उसका निकला है। इसमें ही सबको निकाल देंगे, नाइफ़ के थ्रू निकाल देंगे सबको। बिल्कुल अंदर से आप देख रहे होंगे खोखला मैंने कर दिया है। इसी तरह से सभी मिर्चों को इस तरह से दी लिया और बीच से एक चीरा लगा देंगे और ये देखिए फैल जाएंगे अपने आप। तो ये जो बीज वाला अंदर का हिस्सा है ये वाला, इसको हम नाइफ़ के थ्रू चक्कू के सहारे में इसको सबको निकाल देंगे। इस तरह से सभी मिर्चों को काट देंगे। मैंने कुछ मिर्चें काट भी दी हैं पहले से, तो इसका ये निकला हुआ है। डंडी फ्रेंड्स चाहें तो आप काट भी सकते हो और नहीं तो डंडी लगी भी रह सकती है। मोटी लाल मिर्च का ये जो बीच का हिस्सा मैंने काट के निकाला हुआ है, इस ये निकला हुआ है, इसको भी हटाना नहीं है। इसी को, इसको भी मसाले के साथ में हम बिल्कुल डाल देंगे ताकि इससे जो है इसका टेस्ट और थोड़ी सी लाल मिर्च की जो तेज़ी है वो आ जाएगी सब। और साथ में डाल देंगे फ्रेंड्स वन टीस्पून काला नमक। इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा और पाचन के लिए भी बहुत बढ़िया रहता है। बस इस तरह से सबको मिक्स कर लेंगे एक बार फिर से। फाइनली देखिए अब मैंने ली हुई ये कटी हुई लाल मिर्च और ये मसाला, और इसको इस तरह से भरेंगे और जो एक्स्ट्रा मसाला है उसको निकाल देंगे। इस इस तरह से सभी मिर्चों को ये वन बाय वन भरेंगे। देखिए इस तरह से लिया, अंदर से काफ़ी पूरी खोखली सी है, काफ़ी स्पेस है, इनमें सब में मसाला इस तरह से भरेंगे और जो एक्स्ट्रा है वो इस तरह से चम्मच से बिल्कुल बहुत ही जल्दी बन जाता है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी बनता है और घर का है तो बहुत ही शुद्ध तरीके से बन करके ये रेडी होता है अचार। इस तरह से सभी लाल मिर्च को इस तरह से फटाफट भर देंगे। देखिए इस तरह से सभी मिर्चों को भर करके रेडी करेंगे। देखिए फ्रेंड्स सभी लाल मिर्चों को इस तरह से मैंने भर कर रेडी कर दिया है और इतना थोड़ा सा मसाला बचा हुआ है। इसको मसाले को कंटेनर में नीचे थोड़ा सा उस सरफेस में चारों तरफ लगाएंगे और थोड़ा सा ऊपर के भी डाल देंगे। इसलिए इतना मसाला, मैंने मसाला बिल्कुल परफेक्ट हुआ था। जो मसाला मैंने सूखा हुआ था उसका यूज़ करने का ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और इस तरह से देखिए एक मिर्च को मैं इस तरह से उठाऊंगी और जो मैंने तेल बचा हुआ था उसमें हल्का सा इस तरह से डिप करके हल्का इसे डिप करना है और इसको एक बाउल में निकालते जाएंगे सबको, ताकि इस तरह से पूरा तेल अंदर तक पहुंच भी जाएगा और मिर्च कभी भी ख़राब नहीं होगी। एक कंटेनर, आप चीनी मिट्टी वाला कंटेनर भी ले सकते हैं, चूँकि मुझको ट्रांसपेरेंट में दिखाना था इसलिए मैंने ये कंटेनर लिया हुआ है। इसमें डाल हम डालेंगे थोड़ा सा मसाला, थोड़ा सा पेंदी में डाल देंगे मसाले को और उसके बाद इन मिर्चों को इस तरह से हम सबको डाल देंगे। एक बात ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, ये जो हम मिर्च भर रहे हैं ये अभी दो दिन बाद जो है वो थोड़ा सा दब जाएगी। जिस तरह आप देख रहे होंगे बहुत ज़्यादा भरी भरी दिख रही है, ये मसाला भी अंदर हो जाएगा थोड़ा सा, लेकिन खाने में उतनी टेस्टी हो जाएंगी, आसानी से आ जाएंगी, उतनी ही भर देंगे। बड़े से कंटेनर में आप भर करके रख सकते हैं। इस बात बहुत ध्यान देने वाली है, मोटी लाल मिर्च के अचार को यदि आप दो साल तीन साल तक रखने वाले हैं तो फिर इसमें आप इसमें मस्टर्ड ऑयल को गरम करके और ठंडा करके इतना डालना होगा कि ये आसानी से डूबी रहें, तभी हमारा अचार दो साल तीन साल तक चलता है। लेकिन साल छः महीने के लिए इतना इस तरह से बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। देखा फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया ये बनारसी मोटी लाल मिर्च का अचार बन करके बिल्कुल रेडी है। अब आपने देखा कुछ मैंने टिप्स और ट्रिक्स बताई हुई हैं कि मिर्च को एक आध घंटे सुखा लेंगे, जो मसाला है उसका फ्लेवर किस तरह से होना चाहिए, सूखे मसाले किस क्वांटिटी में होंगे। मोटी लाल मिर्च का अचार बहुत ही अनुभव के साथ में बनाया हुआ है, मैंने भी अपनी दादी नानी से ही इसको सीखा हुआ है, तो वही अनुभव आज मैं शेयर कर रही हूँ। तो आपको ये मोटी लाल मिर्च का अचार अगर पसंद आता है तो अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स पर आपके आंसर का हमको इंतज़ार रहेगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Namita ki rasoi को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सबसे पहले Namita ki rasoi चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि आगे आने वाले नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँचे। अब हम मिलेंगे एक बहुत ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक टेक केयर, बाय बाय।